हाय फ्रेंड्स, रिन्यूएबल एनर्जी यानी कि वो एनर्जी जो कि प्राकृतिक सोर्सेज से प्राप्त होती है और पेट्रोलियम पर डिपेंडेंट नहीं है, उस पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का सबसे ज्यादा फोकस है और 1500 मेगावाट की हाइड्रो पावर के साथ इंडिया की सबसे बड़ी जल विद्युत ऊर्जा का प्लांट चलाने वाली कंपनी की आज हम बात कर रहे हैं। नाम है SJVN यानी सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड। ये वो कंपनी है दोस्तों जिसके बारे में government of India and government of Himachal Himachal Pradesh उन्होंने मिलकर के एक पावर को रिवॉल्यूशनरी लेवल पे लेके जाने का काम कर रहे हैं। सो, दोस्तों आज बात करते हैं इस वीडियो में SJVN की एनालिसिस की, इसके लेटेस्ट रिजल्ट्स की और जिस तेजी से प्राइस इस पे बढ़ी है, क्या बिजनेस मॉडल उसको सपोर्ट करता है और एक इन्वेस्टर के तौर पे किस प्रकार के चांसेस बन सकते हैं। सारे क्वेश्चंस के आंसर्स एक ही वीडियो में मिलेंगे यहीं पर, इसलिए शुरू करते हैं SJVN का दोस्तों Sagarnomics. तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो पर आप सबसे पहले लाइक करिए इसको, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करिए ताकि मेरी हर वीडियो आपको टाइम पर मिल जाए। अब बात करते हैं दोस्तों SJVN के सबसे पहले बिजनेस मॉडल की। Let's begin. तो यहां आपके स्क्रीन पर मैं SJVN का आपको एक बैकग्राउंड दिखा देता हूं। ये बेसिकली गवर्नमेंट ऑफ जो हिमाचल प्रदेश है एंड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उनका एक जॉइंट वेंचर है और इलेक्ट्रिसिटी के प्रोडक्शन के लिए ही, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए ही इसका गठन किया गया था। वर्तमान में 6 ऑपरेशनल प्रोजेक्ट्स हैं इसके और उसमें सबसे बड़ा जो है वो है नथपा झकरी झाकरी हाइड्रो पावर जो हिमाचल प्रदेश में है, 1500 मेगावाट का है, जो इंडिया में लार्जेस्ट है। सेकेंडली हाइड्रो पावर जनरेशन में इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट प्लांट जो है वो है आपका रामपुर हाइड्रो पावर 412 मेगावाट के साथ, ये भी हिमाचल में है। इसके अलावा बाकी ये चार और प्लांट्स है जिनकी डिटेल्स आप के सामने है। अब बात करते हैं दोस्तों कंपनी चाहती क्या है, कंपनी करती क्या है, तो पता है आपको कि ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने का काम करती है, वो भी जल विद्युत ऊर्जा यानी हाइड्रो पावर, वो पावर जिसमें कि कोई पॉल्यूशन नहीं होता, वो पावर जिसका कि खर्चा कम है, वो पावर जो कि कोई भी सोर्सेस को खत्म किए बगैर की जा की जाती है। क्यों? क्योंकि पानी से अगर आपने टरबाइन को घुमा करके ऊपर से गिराया, टरबाइन को घुमाया, टरबाइन घुमा और उसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी बनी, तो पानी थोड़े ना खत्म हो गया, वही पानी आपके बांधों में जाएगा, वही डैम्स में जाएगा, वहां से खेतों में जाएगा, सिंचाई होगी। तो ऐसा तो नहीं है ना कि जैसे पेट्रोल की गाड़ी में आपने पेट्रोल डलाया और थोड़ा दूर चलाया तो पेट्रोल जल के खत्म।
लेकिन पानी तो पानी रहेगा ना, वो आप यूज कर सकते हैं, इसलिए रिन्यूएबल, ठीक है। सो रिन्यूएबल एनर्जी में ये कंपनी चाहती क्या है, 5000 वॉट मेगावाट तक अपनी कैपेसिटी लेके जाना। कब तक? 2023 में लेके जाना था इनको, ठीक है। हालांकि वो अचीव नहीं हो पाया इनसे। 12000 मेगावाट ये लेके जाना चाहते हैं 2030 तक और 25000 मेगावाट लेके जाना चाहते हैं ये 2040 तक। ये अग्रेसिव प्लान है इनका, ये अग्रेसिव प्लान है। कितना अचीव कर पाएंगे डिपेंड करेगा कंपनी किस तरह से ऑपरेट करती है। बहरहाल देखिए इसके टॉप क्लाइंट्स कौन-कौन से हैं। टॉप क्लाइंट है गवर्नमेंट ऑफ हिमाचल, 25% इनका पैसा वहां से आता है, और यूपी पावर से, योगी जी की स्टेट की बात कर रहे हैं, वहां से 19% आता है। पीडीडी और जे एंड के, देखो जम्मू एंड कश्मीर से 12% रेवेन्यूज आ रहे हैं इसके। दोस्तों बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताता हूं आपको। देखो जब भी किसी शेयर को खरीदो ना तो ये कोई वीडियो गेम नहीं है कि ऐसा बटन दबाया खरीदा, बटन दबाया बेच दिया। ये, ये ना दोस्तों, इस मेंटेलिटी से अगर आप लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएशन करना चाहते हो तो इस मेंटेलिटी से बाहर आना पड़ेगा। It's not a video game, it's a business. आप अगर स्टॉक मार्केट में हैं तो आप एक ऐसे बिजनेस में हैं जो दूसरे बिजनेसेस में शेयर होल्डिंग का काम करता है। यानी कि मैं आज अगर सपोज करिए एक एंटरप्रेन्योर हूं, हो सकता है कि मैं कपड़े का बिजनेस करता हूं तो मैं सिर्फ कपड़े का ही बिजनेस करूंगा, लेकिन अगर आप स्टॉक मार्केट में एक इन्वेस्टर हैं तो आप कपड़े के व्यापार के भी शेयर्स खरीद सकते हैं, आईटी कंपनीज के भी खरीद सकते हैं, बैंकिंग कंपनीज के भी खरीद सकते हैं, एफएमसीजी के भी खरीद सकते हैं। इतने सारे बिजनेसेस के हिस्सेदार बन सकते हैं आप। ये मेंटालिटी जरूरी है। चलिए अब हम बात करते हैं तो जो आ, इसका जो रेवेन्यू है वो 12% आपका आता है जेके, जे एंड के से और 9% पंजाब से। अब देखो मैं आपको इंटरेस्टिंग चीज जो बता रहा हूं ना वो आप यहां नजर डालिएगा। ये देखिए दोस्तों, इसके जो रिसीवेबल्स हैं, अब बात करते हैं रिसीवेबल्स। पहली बात तो क्या होते हैं, वो पैसा जो कि आपने कोई माल बनाया, किसी को बेचा, लेकिन वहां से पैसा तुरंत नहीं आया, बल्कि हो सकता है एक महीने बाद आया, हो सकता है छह महीने बाद आए। तो ये जो पैसा है ना, जो आने वाला तो है लेकिन आया नहीं है जेब में, उसको कहते हैं रिसीवेबल्स। तो कंपनी के जो रिसीवेबल्स है, they have declined in FY twenty three to rupees seven billion from rupees eight billion due to what? Due to majority recover recovery from the late payment surcharge in the last two years. और कहां से मेजरली आया? जे एंड के से। देखो also 76% dues were from J and K which has now started to repay. अब आप समझ रहे हो इस चीज को, कहते हैं ना जम्मू कश्मीर में विकास हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसका आपको पॉलिटिकल पंडित तो कुछ भी बोले, लेकिन आप ये समझ सकते हो कि एसजेवीएन को जो 76% पैसा अटका हुआ था जे एंड के में, वहां से पैसा इसको मिलना शुरू हो गया है। बैंक के कंपनी के जो रिसीवेबल्स है वो कम होने शुरू हुए हैं। इसका मतलब वहां कुछ काम चल रहा होगा, धंधा चल रहा होगा, तभी तो इन इस कंपनी को पैसे वहां से मिल रहे हैं, ठीक है। सो इससे पता पड़ता है कि जे एंड के में ग्रोथ तो हो रही है, डेवलपमेंट भी हो रहा है साफ तौर पे, ये एक इंडिकेशन है। बात करते हैं एसजेवीएन पे वापस।
तो ये आपको बैकग्राउंड दिख गया इसका। फटाफट से इसके फंडामेंटल्स पे नजर डालते हैं। और फंडामेंटल्स में आप देखो दोस्तों 120 रुपीस के आसपास इसकी प्राइस चल रही है अभी। और आप अगर देखेंगे तो छियालीस हजार करोड़ की मार्केट कैप है, अच्छी खासी साइज है, लार्ज कैप कंपनी है। 120 प्राइस हो गई, 170 हाईएस्ट गई थी, 30 रुपीस लोएस्ट गई थी साल भर में, तो एक करीब करीब बीच में है, थोड़ा सा हायर साइड पे है। बावन का प्राइस टू अर्निंग रेशियो लेकर के चल रही है। और अगर आप देखेंगे इंडस्ट्री का बी पी 26 है, यानी इंडस्ट्री ग्रो कर रही है एक्स पर और ये इनकी प्राइस चल रही है टू एक्स पर, तो मतलब कहीं ना कहीं प्रीमियम वैल्यूएशन है। इसका पता इस चीज से भी पड़ता है दोस्तों कि जो पेग रेशियो है ना वो 20 है भाई साहब। कितना है जी? 20। पेग रेशियो कितना होना चाहिए? 1। कितना होना चाहिए? 1। 1 के आसपास जो पेग रेशियो, अब वो पेग का मतलब वो वाला पेग नहीं बाबा, ये पेग होता है आपका जो आपकी पी रेशियो होता है ना, उसी में अगर आप ईपीएस ग्रोथ को ऐड करते हैं पेग रेशियो बनता है। कहने का मतलब ये PEG ratio should be nearly 1, but 20 मतलब प्राइस ज्यादा है, थोड़ा महंगा तो है। तो क्या करना चाहिए वो अभी देखते हैं। इक्यासी परसेंट प्रोमोटर्स के पास है। प्रोमोटर्स में कौन है? वही government of India, government of Himachal और जो भी बाकी लोग हैं वो। एंटरप्राइज वैल्यू साठ हजार करोड़ है। पायोस्की स्कोर अच्छा है, 7 का पायोस्की स्कोर इज वेरी गुड। अगर ग्राहम नंबर की बात करें 42, उसके मुकाबले में अगर प्राइस की बात करें तो करीब 4 गुना प्राइस है, लगभग 4 ही क्यों है, आ, हाँ मतलब 3 गुना के आसपास प्राइस है। आ, तो थोड़ा सा हायर वैल्यूएशन इसको मिल रही है। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज दिखाता हूं आपको, यहां ना आपको सच्चाई ज्यादा साफ पता पड़ेगी कि कंपनी का देखो ये जो बिजनेस है ना, इसमें एक तो लॉन्ग टर्म के प्रोजेक्ट होते हैं तो आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर नहीं देख सकते, आपको क्लियर पिक्चर दिखेगी नहीं, आपको ईयर ऑन ईयर देखना पड़ेगा तभी पिक्चर क्लियर दिखेगी। बट एनीवेज अगर 5 साल की डिटेल्स देखें तो यहां तक इनका प्रॉफिट काफी अच्छा था, ईपीएस अच्छा चल रहा था, फिर अर्निंग पर शेयर में गिरावट हुई और उसके बाद अर्निंग पर शेयर ठीक ठाक है और नीचे गिर भी गया है। देखो ईपीएस डिक्लाइन हो रहा है लेकिन प्राइस क्या हो रही है, राइज हो रही है। इसका मतलब कमाई हो रही है कम, धंधे में नहीं है दम, लेकिन प्राइस फिर भी बढ़ रही है और कर रही है लोगों को बेदम। तो बेदम मत होइए, ये देखिए कि यहां पर कहीं गैप है, इस प्राइस को इस ईपीएस के हिसाब से कुछ टाइम बाद में नीचे आने की संभावना बनती है, तो इसलिए इतने हाई वैल्यूएशन पर फ्रेश जो इन्वेस्टमेंट है वो थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। अब बात करते हैं इसके फाइनेंशियल्स की, तो फाइनेंशियल्स में आप ये देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे तो ज्यादा फर्क पड़ना नहीं चाहिए, हम ईयर ऑन ईयर पे चलते हैं दोस्तों क्योंकि लंबे प्रोजेक्ट चलते हैं इनके। सो सोलह सौ बयासी करोड़ से बढ़ते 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 इनका 10 साल में जो रेवेन्यू था पहुंच गया उनतीस सौ करोड़। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन ये बड़ा अच्छा है इनका, ये भाई साहब 70 से ऊपर ही है लगभग, अभी 67% मतलब उसी रेंज में है। 70% मुनाफा, मतलब इतना तो कहां मिलता है। आप दूसरी एफएमसीजी कंपनीज में जाके देखोगे 5-10% पे काम करते हैं वो लोग, यहां ये 70% ले रहे हैं और वो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को जा रहा है। अब समझ में आया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डाइवेस्टमेंट क्यों नहीं करना चाहती, क्यों उन्होंने बीपीएससीएल को बेचा नहीं, लास्ट ईयर बिकने वाला था ना, नहीं बेचा, क्योंकि गवर्नमेंट को अब ये समझ में आ गया है कि इनको प्राइवेट सेक्टर को बेचने से क्या फायदा, ये तो हीरे हैं, कांच की कीमत पे क्यों बेचना, जिस दिन इनको हीरे की कीमत मिलेगी तब बेचेंगे, फिर देखते हैं कौन खरीदता है। सो, दोस्तों अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना प्रॉफिट से और डिविडेंड से पैसा कमाना चाहती है, ना कि अपने माल को बेच करके, समझ रहे हो आप। तो इसलिए प्राइवेट सेक्टर के अलावा पब्लिक सेक्टर की कई कंपनीज में ना आपको ज्यादा अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। खैर नेट प्रॉफिट की बात करें तो देखिए ये करीब एक रेंज में चल रहा है, ये हजार बारह सौ, हजार बारह सौ, थोड़ा सा नौ सौ नब्बे हुआ, फिर आठ सौ हुआ, फिर बारह तेरह सौ हो जाएगा, क्योंकि इनके पास जैसे जैसे पैसा आएगा ना, जैसे रिसीवेबल्स है वो जे एंड के से एकदम से आया तो आपको प्रॉफिट में जंप नजर आएगा। सो ओवरऑल अगर देखें तो कंपनी ठीक ठाक शेप में है पर एक्सपेंसिव है, इसमें कोई डाउट नहीं है। डिविडेंड पे आउट ये बड़ी अच्छी बात है, कंपनी हर बार हर साल डिविडेंड दे रही है और कंसिस्टेंटली दे रही है, इसका मतलब मैनेजमेंट ईमानदार है और इस केस में तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन्वॉल्व है तो ऐसी कोई चिंता वाली बात नहीं है। प्रमोटर्स के पास 80% है, एफ आई आईज के पास डेढ़ दो परसेंट है, डी आई आईज के पास पाँच छह परसेंट है और वो भी अप डाउन होता रहता है, ज्यादा कुछ इसमें मूवमेंट नहीं है। बात करते हैं टेक्निकल्स की, तो आपके स्क्रीन के ऊपर दोस्तों अब जो टेक्निकल्स की चार्ट है वो मैं लेके जा रहा हूं, एक सेकेंड ना, थोड़ा सा मेरे ख्याल से ना स्क्रीन शेयर होने से रह गई है, फटाफट से आपको वो पहले वाला भी एक बार डेटा जल्दी से दिखा देता हूं। ऐसे कभी कभी दोस्तों हो जाता है जल्दीबाजी में ना। देखिए मैं आपको जो कह रहा था वो यहां से है कि कंपनी के पास ना सेल्स कंटिन्यूअसली ग्रो कर रही है, प्रॉफिट 70-80% के आसपास का है और 900 हजार के आसपास करोड़ के आसपास का प्रॉफिट है। पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, पहली चीज अर्निंग पर शेयर, ये ग्रोथ होती है इसमें तो ये बहुत अच्छा पॉइंट होता है। तो ईपीएस देखिए 2.54 था, अब ईपीएस है 3.46 तक पहुंचा और पिछले 12 महीने में 2% से ऊपर है, तो मतलब ठीक है। और डिविडेंड कंटिन्यूअसली दे रही है कंपनी, आप ये देखिए 30, 40, 50, 80%, 90% तक भी, 122% तक भी कंपनी ने डिविडेंड दिया है। हालांकि 100% से ऊपर ज्यादा डिविडेंड होता है ना तो वहां एक सवाल जरूर पैदा होता है, आपको सोचना चाहिए उसके बारे में, बट लगातार नहीं दे रही है इसलिए एक आध बार हो सकता है कहीं से अटका हुआ पैसा आया हो और इन्होंने अच्छा डिविडेंड बांट दिया हो। लेकिन जैसे वेदांता ऐसी कंपनी है, वो जानबूझ करके कर्जा ले लेकर के इन्वेस्टर्स को मिसगाइड करने के लिए 100% से ज्यादा 357% तक का उन्होंने डिविडेंड दिया है, वो गलतियां हैं, वहां ना चालबाजी है। लेकिन यहां ऐसा कुछ मतलब एक आध बार का चांस है, इसलिए कोई ज्यादा इसको सीरियसली लेने का लॉजिक नहीं है। ये इनकी शेयर होल्डिंग देख सकते हो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और इन सब की 80% है, DIIs FIIs ने 1% 2% से 5-6% रखी हुई है। अब बात करते हैं दोस्तों टेक्निकल्स की। ये टेक्निकल चार्ट आपके स्क्रीन पर है और यहां आप साफ तौर पर देख सकते हो कि कंपनी की प्राइस अभी कंसोलिडेशन में है और ये इस स्तर को तोड़ने का इंतजार कर रही है। कोई मूविंग एवरेजेस का क्रॉसओवर नहीं है। 49 के आसपास में इसकी जो आरएसआई है, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, वो चल रही है। और यहां पर आप मान के चलिए कि ये अगर थोड़ा कुछ करेक्शन बन सकता है दोस्तों इसके अंदर, और ये अगर 90 से नीचे अगर आता है तो आपको इसमें 80, 75, 80 के लेवल, मतलब 80 के आसपास के लेवल देखने को मिल सकते हैं। वहां आप थोड़ा सा इसमें विचार कर सकते हैं। हायर साइड में अगर ये जाता है तो दोस्तों फिर ये करीब 140 के आसपास में टच कर सकता है। बट मैं अगेन कहूंगा कि ये ओवर वैल्यूड है शेयर, इसलिए आपको इसमें एग्रेसिव जो पोजीशन है वो तो बनाना थोड़ा सा अवॉइड ही करना चाहिए। हालांकि कुछ गारंटी नहीं होती शेयर मार्केट में, लोग 300-500 का पी लेकर के भी बैठती है कंपनीज, बट मैं आपको ये कहूंगा एक समझदार इन्वेस्टर को अच्छा शेयर अच्छी मतलब सस्ती प्राइस पे खरीदने से ज्यादा फायदा होता है। सो, दोस्तों यहां एक मैं आपको डिस्क्लेमर दे दूं कि ये एक एजुकेशनल वीडियो है, कोई हमारी तरफ से बाइंग सेलिंग के रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है। मैं चाहता हूं कि आप चीजों को सीखें, एक समझदार इन्वेस्टर बने और अपना निर्णय खुद लें। सो, दोस्तों आपने वीडियो को लाइक किया, आपने वीडियो को शेयर किया, आपने इतना प्यार सपोर्ट मुझे दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मैं सच में ऑब्लाइज्ड हूं इस चीज से और मैं और मेहनत करने के लिए लगा रहूंगा। दोस्तों अगर आपने वीडियो को शेयर नहीं किया है तो प्लीज इसे जरूर करिए, क्योंकि शेयर करने से अच्छे लोगों तक सही कंटेंट पहुंचना चाहिए और उससे किसी का फायदा होगा तो आपके कर्म भी तो सुधरेंगे, आपको भी तो वो दिल से दुआएं देंगे। तो शेयर करिए, क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग। वीडियो को लाइक जरूर करिए अगर नहीं किया है तो, और चैनल पे पहली बार आकर के आप आए हैं, सब्सक्राइब किया आपने नहीं किया तो अभी करिए, बेल आइकन ऑन करिए, और आपने जो कुछ सपोर्ट दिया उसके लिए दिल की गहराई से बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों लगातार रिसर्च करिए, एक अच्छे समझदार इन्वेस्टर बनिए, कोई आपको मिसगाइड नहीं कर पाएगा, इस बात की मैं आपको पूरा विश्वास दिलाता हूं। अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं दोस्तों, तब तक जय हिंद।